Hello viewers, exam study classes के यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। और हमारे सीरीज़ जो करंट अफेयर अपडेट्स की सीरीज़ है, इसी क्रम में आज हमारा ये सेकंड एपिसोड है और फर्स्ट एपिसोड इसका हो गया है, जिसमें हमने महत्वपूर्ण current affairs के कुछ प्रश्नों को डिस्कस किया था। और आज फिर कुछ महत्वपूर्ण जो current affairs के प्रश्न होते हैं जो लगातार चर्चा में रहते हैं, उन सभी प्रश्नों को आज हमने फिर से इस एपिसोड में शामिल किया है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपनी सीरीज़ का पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, विश्व बैंक ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के वृद्धि दर का अनुमान कितने प्रतिशत लगाया है? ऑप्शन है आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत, आठ पॉइंट तीन प्रतिशत, नौ पॉइंट पाँच प्रतिशत और दस पॉइंट पाँच प्रतिशत। इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत। बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। तो भारतीय अंतरिक्ष और अनुसंधान संगठन इसरो के अगले प्रमुख नियुक्त किए गए हैं। A Shri T Shreyas, S Somanath, K Sivan या फिर के चिदम्बरम। सही आंसर होगा S Somanath, option number B. वरिष्ठ रॉकेट वैज्ञानिक एस सोमनाथ को भारतीय अंतरिक्ष और अनुसंधान संगठन इसरो का अगला प्रमुख नियुक्त किया गया है और जो सोमनाथ हैं वो इस पद पर के सिवान की जगह लेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री, किसे वीवो की जगह इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल का नया टाइटल स्पॉन्सर बनाया गया है? A BSNL, B Tata, C Jio या फिर डी सैमसंग। सही आंसर होगा Tata, option number B. Indian Premier League की टाइटल स्पॉन्सर करने वाली मोबाइल कंपनी वीवो ने लीग के स्पॉन्सरशिप से अपना नाम वापस ले लिया है और अब टाटा ग्रुप इस लीग का नया टाइटल स्पॉन्सर बना है।
क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ए इक्यासीवा, बी बयासीवा, सी तिरासीवा या फिर डी पिचासीवा। तो हालांकि इस बार हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत का जो पासपोर्ट है वो उसके जो हालात हैं वो कुछ सुधरे हैं और सुधरने पर जो भारत का स्थान है इसमें वो रहा है 83, यानी कि तिरासीवां स्थान रहा है। तो <clears throat> Henley passport सूचकांक 2022 में भारत को तिरासीवां स्थान दिया गया है, जो पिछले साल वर्ष 2021 की नब्बेवीं रैंक की तुलना में सात पायदान ऊपर है। जापान और सिंगापुर सूचकांक पर शीर्ष पर हैं, यानी कि दोनों देश संयुक्त रूप से फर्स्ट रैंक पर हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में महान कथक नर्तक पंडित बिरजू महाराज का तिरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। इनका संबंध किस घराने से था? ए बनारस घराना, बी लखनऊ घराना, सी आगरा घराना या फिर डी कोई नहीं। इस प्रश्न का सही आंसर होगा लखनऊ घराना। तो 17 जनवरी 2022 को महान कथक नर्तक बिरजू महाराज का हृदयाघात के कारण तिरासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। बिरजू महाराज का पूरा नाम ब्रज मोहन नाथ मिश्र था। इनका जन्म 4 फरवरी 1937 को लखनऊ के प्रसिद्ध कथक नर्तक परिवार में हुआ था। लखनऊ घराने से ताल्लुक़ रखने वाले बिरजू महाराज को उन्नीस सौ तिरासी में पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में डेविड बेनेट दुनिया के पहले मानव बन गए हैं जिन्होंने पिग हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया। वे किस देश के नागरिक हैं? अमेरिका, कनाडा, ब्रिटेन या फिर जर्मनी। सही आंसर होगा अमेरिका। तो अमेरिका में डॉक्टरों ने मनुष्य के शरीर में सुअर का दिल, मतलब pig heart implant in human, सफलतापूर्वक ट्रांसप्लांट किया। मैरीलैंड निवासी सत्तावन वर्षीय डेविड बेनेट ये कई बीमारियों से जूझ रही थे और यही एक ऑप्शन बचा था कि उसमें जो पिग हार्ट है उसको ट्रांसप्लांट किया जाए।
क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का कितनेवां संस्करण गुवाहाटी इनके असम में संपन्न हुआ? ए आठवां, बी नौवां, सी दसवां या फिर डी ग्यारहवां। इस प्रश्न का सही जवाब होगा नौवां। तो हाल ही में नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल का नौवां संस्करण गुवाहाटी असम में संपन्न हुआ। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 की थीम के रूप में integrated approach in science and technology for sustainable future की घोषणा की गई। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? ए इकतीस जनवरी को, बी एक फरवरी को, सी अट्ठाईस फरवरी को या फिर डी एक मार्च को। सही आंसर होगा अट्ठाईस फरवरी को। तो 28 फरवरी 1928 को देश के महान वैज्ञानिक सी वी रमन ने रमन इफेक्ट की खोज की थी और इस खोज के सम्मान में 1986 से इस दिन को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में किस देश ने भारत के साथ त्रिकोमाली तेल टैंक फार्म सौदे को मंजूरी दी है? A America, B Sri Lanka, C उत्तरी अमेरिका या फिर डी लाओस। इस प्रश्न का सही आंसर होगा बी श्रीलंका। तो श्रीलंका ने भारत के साथ द्विपक्षीय आर्थिक और ऊर्जा साझेदारी के रूप में द्वीप राष्ट्र के पूर्वी बंदरगाह जिले त्रिंकोमाली में द्वितीय विश्व युद्ध के समय की तेल भंडारण सुविधा ऑयल टैंक फार्म के संयुक्त रूप से पुनर्विकास को लेकर के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। क्वेश्चन नंबर टेन और इस सीरीज का आखिरी प्रश्न है, हाल ही में अलका मित्तल निम्न में से किस संस्था का नेतृत्व करने वाली पहली महिला बन गई हैं? A B P C L, B H P C L, C O N G C या फिर डी बी एच ई एल। सही आंसर होगा ओ एन जी सी। तो oil and natural gas corporation की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में अलका मित्तल ने पदभार ग्रहण किया है। तो इस सीरीज में ये दस प्रश्न थे। आपको ये सीरीज कैसी लग रही है जरूर कमेंट बॉक्स में बताएं और साथ ही साथ लाइक और शेयर ज़रूर करें। आगे फिर मिलते हैं एक नई सीरीज के साथ में, एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।